हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel brothers classes के अंदर। दोस्तों Junior accountant vacancy ने एक नया मोड़ है वो आपके ले लिया है। इसके अंतर्गत आलोक राज जी ने आज ट्वीट किया था कि सभी विद्यार्थियों को है वो बोनस अंक मिलेंगे। तो Junior accountant vacancy के अंतर्गत है वो आपको कितने अंक हैं वो बोनस के मिलेंगे, क्या एक भी पर्सन है वो आपके डिलीट होने की श्रेणी में नहीं जाएगा, तो इन सभी के बारे में है वो इस वीडियो के अंतर्गत बात करेंगे कि cut off पर क्या फर्क पड़ेगा, कितना प्रभाव पड़ेगा cut off के ऊपर, कम रहेगी ज़्यादा रहेगी, इन सभी की बात है वो आगे वीडियो में करते हैं। तो चलिए साथियों वीडियो की शुरुआत करते हैं। इससे पहले आपसे निवेदन है, यदि चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन प्रेस कर दे ताकि हर वैकेंसी के अपडेट है वो आपको समय समय पर मिलती रहे। तो देखिएगा साथियों, पहले बात करते हैं कि बोनस अंक हैं वो सभी को मिलेंगे या नहीं। ये एक आलोक राज जी ने एक राय पेश की है ट्विटर के माध्यम से कि बोनस अंक है वो मिलना चाहिए या नहीं मिलना चाहिए। तो उसके आधार पर देखा जाए तो बोनस अंक हैं वो कई सारे साथी हैं वो इसके पक्ष में हैं और कई विपक्ष में हैं। देखिए जिनका पेपर क्लियर नहीं हो रहा है वो इसके पक्ष में है कि बोनस अंक है वो मिलना चाहिए, जिसकी वजह से उनके 40% मार्क्स हैं वो बन जाए और पेपर क्लियर हो जाए और वो भी सिलेक्शन की रेस में आ जाए। और कुछ अभ्यर्थी हैं जिनके जो सिलेक्शन के बिल्कुल किनारे पे हैं वो सोच रहे हैं कि इसका बोनस अंक है वो नहीं मिलना चाहिए। तो उन दोनों फैक्टर हैं। अब देखते हैं बोर्ड इसका क्या रिजल्ट लेती है। अगर देखिएगा बोनस अंक मिलते हैं तो वो आपके जितने भी लगभग 7 से 8 क्वेश्चंस हैं वो आपके डिलीट होने की श्रेणी में थे, तो उन सभी क्वेश्चनों के हैं वो आपके बोनस अंक मिलेंगे। तो 7 से 8 क्वेश्चनों के बोनस अंक मिलते हैं तो आपके लगभग 3% से ज़्यादा का जो है आपके वेटेज रहता है। 3% मार्क्स हैं वो आपके बढ़ते हैं। पहले हमने जो cut off बताई थी इसके अंतर्गत बात करते हैं जनरल कैटेगरी, जनरल कैटेगरी की बात करते हैं। जनरल की cut off है वो हमने 48 से 52 के बीच में है वो बताई थी, तो इससे जो है आपकी cut off बढ़ जाएगी। वो वो cut off है वो आपके 52 से 55 के प्लस जाएगी। यहाँ तक cut off है वो 100% आपके रहने वाली है। 52 से 55 के बीच में है वो आपकी cut off रहने वाली है। अब EWS, OBC और MBC इन तीनों कैटेगरी की बात करते हैं। EWS, OBC और MBC इन तीनों की बात करते हैं cut off को लेकर, तो तीनों की cut off है वो थोड़ा सा डिफरेंट आएगा। इस इन तीनों की जो एवरेज cut off है वो हमने बताई थी 44 से 47 तक, जो cut off है वो आपके 51 तक है वो आपके क्रॉस करेगी। 51 तक का स्कोर है यहाँ पर ये करेगी। 47 से लेकर 51 तक cut off है वो आपके OBC, EWS और MBC इन तीनों कैटेगरियों की रह सकती हैं। आगे बात करते हैं SC और ST category की। SC और ST category की बात करें तो इन दोनों कैटेगरियों की cut off है वो आपके 44 तक रहने की संभावना है, यहाँ तक cut off रह सकती। अब क्या कारण रहा कि इसके अंतर्गत हैं जो आपके बोनस अंक देने का निर्णय लिया गया है। तो अभी देखिएगा आलोक राज जी इसके ऊपर संशोधन चल रहा है, तो संशोधन में जहां तक फैक्ट है वो यही निकल कर आएगा कि सभी विद्यार्थियों को है वो बोनस अंक दिया जाना, क्योंकि इसके अंतर्गत दो गुना कैटेगरी के कैंडिडेट्स हैं वो भी पास नहीं हो रहे थे मुश्किल से, तो इस वजह से इस पोस्टों को भरने के लिए है वो बोनस अंक का जो रूल है वो लागू किया है आपके। और अब आपके कितने मार्क्स बन रहे हैं, यदि सात से आठ क्वेश्चनों का बोनस है वो आपको मिलेगा, लेकिन आपत्तियां तो लगभग सोलह से सत्रह क्वेश्चन के ऊपर लगी हैं, लेकिन सात से आठ क्वेश्चन है वो आपके डिलीट होने की श्रेणी में है। तो आपको कितने क्वेश्चनों के ऊपर लगता है कि इतना बोनस अंक है वो हमें मिलना चाहिए, कितने क्वेश्चनों का मिलेगा और आपके बोनस अंक मिलने के बाद में है वो कितने क्वेश्चन बन रहे हैं, तो वो सभी आप कमेंट बॉक्स में एक बार कमेंट जरूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।